प्रकाशित वाक्य उन्नीस तेरह वो शीर्षक बताता है जिसे यीशु को पुकारा जाता है, बताता है कि वो सफेद घोड़े पर सवार है, बताता है कि वो कैसे दिखता है और ये अद्भुत प्रस्तुतिकरण है। और ये बताता है कि जिस शीर्षक से उसे पुकारा जाता है वो परमेश्वर का वचन है और उसने लहू में भीगे वस्त्र पहने। प्रकाशित वाक्य बारह ग्यारह कहता है, मेमने के लहू के कारण और अपनी गवाही के परमेश्वर के वचन के कारण उस शत्रु पर, भाइयों पर दोष लगाने वाले पर विजयी हुए। अपने जीवन में सबसे महत्वपूर्ण काम जो आप कर सकते हैं वो है परमेश्वर के वचन सीखना और फिर अपने ही मुंह से परमेश्वर का वचन बोलना। आपको ऐसी बातें बोलना सीखना है, मैं सिर हूँ पूछ नहीं, ऊपर हूँ नीचे नहीं, मैं बहुत से देशों को उधार देता हूँ परंतु मुझे उधार लेने की जरूरत नहीं। बाइबल बताती कि वचन जल के जैसे है कि हम वचन के जल से धोए गए हैं। धन्य है वो व्यक्ति जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और पापी के मार्ग से खड़ा नहीं रहता। मुझे उन लोगों से सलाह लेने की जरूरत नहीं जिनके विषय में जानती हूँ कि वे प्रभु के साथ नहीं चल रहे हैं, क्योंकि बाइबल मुझे बताती है कि मुझे भक्तिहीनों से सलाह नहीं लेनी चाहिए। यूहन्ना पाँच अड़तीस कहता है कि उसके विचार परमेश्वर के वचन है। भजन संहिता एक सौ अड़तीस दो, मैं तेरे पवित्र मंदिर की ओर दंडवत करूंगा और तेरी करुणा और सच्चाई के कारण तेरे नाम का धन्यवाद करूंगा, क्योंकि तूने अपने वचन को अपने बड़े नाम से अधिक महत्व दिया है। इसका वचन इतना महत्वपूर्ण है और वो चाहता है कि हम उसके वचन का आदर करें। देखिए लूका चार, वचन हथियार है जिसके द्वारा आप शैतान से लड़ सकते हैं। यदि हम वचन कैसे बोले ये ना सीखे तो हम अपने जीवन में शैतान को हरा नहीं सकेंगे, क्योंकि वो झूठा है और वो हमसे झूठ बोलता है। और जब वो झूठ बोलता है हमें उसे बताना है कि वचन क्या कहता है। एक फिर यीशु पवित्र आत्मा से भरा हुआ यरदन से लौटा और चालीस दिन तक आत्मा के सिखाने से जंगल में फिरता रहा और शैतान उसकी परीक्षा करता रहा। उन दिनों में उसने कुछ न खाया और जब वे पूरे दिन हो गए तो उसे भूख लगी और शैतान ने उससे कहा, यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो इस पत्थर से कह कि रोटी बन जाए। यीशु ने उसे उत्तर दिया कि लिखा है, मनुष्य केवल रोटी से जीवित नहीं रहेगा परंतु परमेश्वर के मुंह से निकलने वाले हर वचन से जीवित रहेगा। तो यीशु भूखा था, उसकी जरूरत थी, उसे कुछ चाहिए था और शैतान उसकी जरूरत के साथ खिलवाड़ कर रहा था कि वो उसके सामने घुटने टेके। उसने कहा, ठीक है, यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो क्यों ना इस पत्थर को रोटी में बदल दे और तब तुम खा सकोगे और संतुष्ट हो जाओगे। उसने कहा, क्योंकि मैं उस तरह की रोटी के द्वारा नहीं जीता, मैं प्रभु के वचन से जीता हूँ। प्रभु ने मुझे वो पत्थर रोटी में बदलने के लिए नहीं कहा तो मैं इसे नहीं करूंगा। आप सोचते हैं शैतान चुप रहा? नहीं। वचन पांच, तब शैतान उसे बहुत ऊंचे पहाड़ पर ले गया और उसे पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए और उससे कहा, मैं ये सब अधिकार और इनका विभव तुझे दूंगा। जानते हैं आज हमारे समाज में कई लोग सामर्थ्य और वस्तुओं के लिए समझौता करते हैं। आज बहुत से लोग ओहदे के लिए और पैसे के लिए झुकते हैं। ऐसे भी लोग हैं जो नेता वोट पाने के लिए झुकते हैं। वचन छह, और उसने कहा, मैं ये सब अधिकार और इनका विभव और उनकी उत्तमता, उसकी महानता, उसका अस्तित्व और उसका अनुग्रह तुझे दूंगा, क्योंकि वो मुझे सौंपा गया है और जिसे चाहता हूं उसी को दे देता हूं। जानते हैं शैतान के पास उस क्षेत्र में कुछ अधिकार है, क्योंकि आदम और हव्वा ने उसे बहुत सी बातें सौंप दी और इसलिए हम कई बार धर्मी व्यक्ति से भी अधिक दुष्ट बुरे लोगों को अधिक संपन्न होते हुए देखते हैं। ये तो ऐसा है कि अरे ये तो कोई अर्थ नहीं बनाता, वे शैतान की सेवा कर रहे हैं और मुझसे उत्तम कर रहे हैं, लेकिन सच में नहीं, क्योंकि आपके पास थोड़ा होकर भी आनंद रह सकता है और उनके पास चाहे कुछ भी हो, वे कभी भी वो नहीं पा सकेंगे जो आपके पास है। आप पढ़िए भजन संहिता सैंतीस, कुकर्मियों के कारण मत कुढ़ जो धर्मियों के विरुद्ध आते हैं, क्योंकि अंत में संतों ये अभी खत्म नहीं हुआ। अंत में धर्मी और नम्र पृथ्वी के अधिकारी होंगे, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो कि हमें हमेशा अंत की राह नहीं देखनी होती कि अंत में स्वर्ग जाएँगे। परमेश्वर मेरे जीवन में आशीष दे रहे हैं क्योंकि मैं धार्मिकता के लिए खड़ी रही हूँ और मैं जानती कि उसने आप में से बहुत से लोगों के जीवन में भी आशीष दी है। शायद मित्र खो दिए, परंतु आपने पवित्र आत्मा का अभिषेक पाया है। शायद पारिवारिक मेल मिलाप, आपके आसपास काम करने वाले लोग, परंतु अंत में, और अभी तक अंत नहीं आया है। मैंने ये कहानी पहले बताई है, तो आज हम यहाँ जो बता रहे हैं उसे इतना संबंधित है कि हम प्रभु के वचन का और उसके सिद्धांतों का सब बातों से बढ़कर आदर करें। यदि इसके लिए हमें कीमत चुकानी पड़े तो भी, और यदि हम वचन के अनुसार नहीं करते तो हम वचन में नहीं जी रहे हैं। मैं किसी के टेप्स ले सकती हूँ, अपने घर की पांचों दीवारों पर सभी के टेप्स लाइन से लगा सकती हूँ, और मेरे पास वचन से भरी किताबों की लाइब्रेरी हो सकती है, परंतु जब शत्रु मेरी परीक्षा लेता है और मैं झुक जाऊं तो वो मेरी कोई मदद नहीं करेगी। मुझे परमेश्वर के वचनों पर दिन रात मनन करना है कि मैं उसे मानूं और उसे करूं। वो यीशु ने क्या कहा? लूका चार सात। हाँ, शैतान साहसी है, यदि मुझे झुककर दंडवत करेगा एक बार, मैं तुझे ये सब दे दूंगा। वाह, मैं सोचती हूँ कई बार शैतान ने लोगों से कहा और उन्होंने ये किया, ठीक, बस एक बार, बस एक बार का झूठ, वो बस छोटी सी बात, सब इसे करते हैं। यदि तुम नहीं करोगे तो नौकरी चली जाएगी और तुम ऐसा नहीं कर सकते हो। यदि सत्तर प्रतिशत मसीह अपनी नौकरी में पदोन्नति पाने के लिए अपने विश्वास से समझौता करे तो उसमें गलत क्या है? खैर, जीविका कमाना है। दूसरा तीमुथियुस एक बात बताता है कि परमेश्वर का वचन चेतावनी देता है, डांटता है, सुधारता है और ताड़ना देता है। यिर्मयाह कहता है, तेरे वचन हथौड़े के समान है जो सबसे कठोर पत्थर के भी टुकड़े टुकड़े कर देता है। ये तलवार है विभाजन करने वाली, ये धोने वाला पानी है। हम वचन के जल में धोए गए हैं। संसार की गंदगी हमसे धुल कर अलग हो गई है। वचन के अध्ययन के कारण हम सही निर्णय लेते हैं। जो आप जानते हैं उसके लिए क्या आप आभारी नहीं? देखिए, यदि आप बने रहें, बाइबल कहती है यदि तुम मेरे वचन में बने रहो तो तुम मेरे चेले ठहरोगे, तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें आजाद करेगा। यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरे वचन तुम में बने रहे, तुम जो चाहो मांगो और मैं उसे करूंगा। कितना अद्भुत कथन है। परमेश्वर ये कथन यूहन्ना पंद्रह में कैसे कर सका? यदि तुम मुझ में बने रहो, निरंतर बने रहो और मेरा वचन तुम में बना रहे, निरंतर बना रहे, तुम में रहे, तो जो कुछ तुम मांगोगे मैं उसे करूंगा। क्यों? क्योंकि उसका वचन उसकी इच्छा है, और यदि उसका वचन मुझ में बहुत समय तक बना रहे, वो मेरी इच्छा को बदलकर अपनी इच्छा से मिलाएगा, तो जो कुछ मैं मांगू वो पाऊंगी, क्योंकि उसकी इच्छा मेरे जीवन के लिए जो नहीं है उसे मैं नहीं मांगूंगी।
बाइबल क्या कहती है? पहले परमेश्वर के राज्य और उसके धर्म की खोज करो तो ये सारी बातें आपको दे दी जाएंगी। यदि आप आशीष के पीछे जाएंगे, वे हर समय आपको पीछे छोड़ देंगी, परंतु आप परमेश्वर के पीछे चलें और आशीषें आपके पीछे आ जाएंगी। कभी समझौता ना करें। ये दंडवत करने के जैसा ही है। यदि आप लूका में इन बातों को देखें, और शैतान ने कहा और यीशु ने कहा ये लिखा है, और शैतान ने कहा और यीशु ने कहा ये लिखा है, और शैतान ने कहा और यीशु ने कहा शैतान दूर हो जा क्योंकि ये लिखा हुआ है। शैतान आपसे झूठ बोलता है तब आपको कहना है, झूठे चुप रहे। ओ तुझे कभी कुछ नहीं मिलेगा, तुझे कुछ नहीं मिलेगा, चुप रहे शैतान। जहां मैं अपना हाथ रखती वो संपन्न और सफल होता है। मेरे पास सम्मान और वरदान और योग्यताएं हैं। परमेश्वर की सामर्थ मुझ में वास करती है। मैं अपनी बड़ी विजय के रास्ते पर हूं और विजय पाकर ही रहूंगी। आपको वापस बोलना है। बस केवल बैठकर शैतान को अपने सिर पर मारने न दे। आपका मुंह खोलें, आपका अभिषिक्त मुंह। मैंने कहा आपका अभिषिक्त मुंह खोलें और परमेश्वर का वचन बोले। शैतान को ये न सोचने दे कि वो आपको हराएगा। देखिए, मैं ओवरबोर्ड पर अय्यूब तेईस ग्यारह और बारह रखना चाहती हूँ। मेरे पैर उसके मार्गों पर स्थिर रहें और मैं उसी का मार्ग बिना मुड़े थामे रहा। उसकी आज्ञा का पालन करने से मैं न हटा, अब इसे देखें। और मैंने उसके मुंह के वचनों को अपनी इच्छा से कहीं अधिक महत्वपूर्ण समझा। अय्यूब ने कहा वचन से ज्यादा महत्वपूर्ण कुछ नहीं। ये आत्मिक भोजन मेरे लिए स्वाभाविक भोजन से महत्वपूर्ण है। प्रकाशित वाक्य तीन आठ दस कहता है क्योंकि तूने मेरे वचनों का पालन किया है, मैं तुझे आदर दूंगा और तुझे अंतिम दिनों में सुरक्षित रखूंगा। ये चार बताता है कि परमेश्वर का वचन जीवित, प्रबल और हर एक दोधारी से भी बहुत चोखा है और जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गूदे गूदे को अलग करके आर पार छेदता है। परमेश्वर का वचन कहना शुरू करता है, ठीक है, हाँ मैं देखता हूँ कि तुम क्या कर रहे हो, परंतु तुम इसे क्यों कर रहे हो। ये सच्चे उद्देश्य को प्रकट करता है। प्रभु का वचन, जैसा मैंने कहा कि हमारी वास्तविकता हमें बताता है। वचन कायल करता है, डांटता है, सुधारता है, चेतावनी देता, निवेदन करता और प्रोत्साहित करता है। बाइबल जो परमेश्वर का वचन है, एक पुस्तक है जो सामर्थ और जीवन से भरपूर है। यदि हम परमेश्वर के संग चलना चाहते तो हमें वचन को जानना और उसे प्रेम रखना है। परमेश्वर ने अपने वचन में जो निर्देशन दिया उसे घनिष्ठता रखे बिना वास्तव में हम प्रभु के अधिक निकट नहीं आ सकते। वचनों में इस समझ को पाने पर कि मसीह में आप कौन हैं, आपका जीवन सचमुच बदल जाएगा।
ऐसे अनेक वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।